नमस्कार आज फेस टू फेस में हमारे साथ एक विशेस महिमान के तौर पे उपस थीते हैं देश के जाने माने राष्ट वादी एक्टिविस्ट और टेक्सपियर एसोसियेशन और भारत के राष्टी अध्याट्च इसी मन्यू गौड जी मन्यू गौड जी आजकल अपने एक्टिविजम को लेकर के पूरे देश में चर्चित हैं जैसा कि आप सब जानते हैं पुल्वामा अटेक के बाद नकेवल हिंदुस्तान में बलकी पूरी दुनिया में आतंकवाद के खिलाफ एक जबरदस्त माहौल बना है और इसके साथ साथ जो लोग इसका समर्थन कर रहे हैं आतंकवाद का जो समर्थन कर रहे हैं उनके उपर नकेवल भारत की बलकी दुनिया की जहां-जहां सरकारे उन पे जनता के टेक्स का पैसा खर्च कर रही है वहाँ पे मनू गौड जी जैसे लोग उसको रोकने की डिम बानते और जो हमारे सैनिकों के सहीद होने पे खुसी मनाते हैं और उस पे भी राजनीत उनकी लासों पे राजनीत करते हैं ऐसे लोगों पे देश के टेक्सपेर का एक पैसा नहीं लगना चाहिए और इनके उस मांग को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने अभी कुछ दिनों पहले ऐसे सेप्रेटिस्ट जो हुर्यत कॉंफरेंस के नेता अगड़ हैं उनकी सुरक्षा हटा ली मनु जी ने पत्र लिख करके प्रधान मंत्री जी का धन्यवाद किया इसके साथ ही साथ मनु जी एक एक्टिविस्ट के नाते तमाम ऐसे अवेरनेस प्रोग्राम आपको ये चलाते हैं और क्या सोच करके चलाते हैं कितनी कठनाईया इसमें होती हैं इन सारे बिखियों पर बात करने के लिए हम आपको सीधे ले चलते हैं मनु गवड़ जी के पास और पूछते हैं कि क्या है उनका ये एक्टिविजन क्या है टेक्सपेर एसोसिएशन और भारत और किस तरह का काम करता है ये एसोसिएशन मनु जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे विशेश प्रोग्राम फेश टू फेश में जैसा कि मैंने बताया कि पुल्वामा अट्रैक के बाद पूरी दुनिया में आतंकवाद को ले करके एक बहुत ही जबरदस्त आकरोस देखने को मिल रहा है और जब भारत सरकार और देश की जनता भी आतंकवाद को ले करके चिंतित है और देश की संता जनता का जो आकरोस है उस सड़कों पे उतर रहा है तो आपके दिमाग में ये डिमांड ने कहां से आई कि जो सेप्रेटिस्ट हैं जो हुरियत कॉ आपके लिडर्स के उपर ही लागू नहीं होती हर वो व्यक्ति जो कि इस देश में इस देश की भावनाओं का इस देश की संप्रभुता का ख्याल नहीं रखता जो इस देश के चाहता है कि टुकडे हो या स्थिरता इस देश में बनी रहे ऐसे किसी भी व्यक्ति के उपर ऐसी किसी भी सोच के उपर टैक्सपेयर का एक भी रुपिया खर्च करना वो गलत है। टैक्सपेयर इस देश में पैसे देता है, टैक्स देता है इस देश के विकास के लिए, इस देश की तरक्की के लिए, इस देश की समस्याओं के समधान के लिए। लेकिन होता क्या है आजादी के समय टैक्सपेयर जो टैक्स देता था वो टैक्स की रकम लगातार बढ़ती चली जा रही है लेकिन उसी के साथ साथ देश में समस्याएं भी लगातार बढ़ती चली जा रही है कोई भी समस्या कम नहीं होई है इसका मतलब टैक्सपेयर के पैस को जिस विकास में खर्च करना चाहिए था आप देखिए कि ऐसे सेपरेटिस लीडर्स के उपर अभी आर्टी आई से खुलासा हुआ था वर्ष 2016 में कि 506 करोड रुपे सालाना खर्च करे जाते थे उनकी सेक्योरिटी के उपर किन लोगों की सेक्योरिटी के उपर जो की चाह हो मेरे ख्याल से टेक्सपेर को ये गवारा नहीं ठीक हरे मनु जी जिस तरह से कस्मीर में ये आतंकवाद की घटना हुई और हमारे लगभग 50 के लगभग हमारे जो जवान सहीनिक थे हो सहीद हुए उसके बाद ऐसे लोगों को भारा सरकार की सुरक्षा या राज सरकार की सुरक्षा मिलना मैं समझता हूँ बिल्कुल ही एक तरह से अपरासंगिक हो जाता है और टेक्सपेर्स के पैसे का अपव्य ही कहा जाएगा लेकिन इसके साथ ही साथ पूरे देश में अभी भी जो तमाम नेताओं को तमाम ऐसे अन्य लोग जिनको सुरक्षा की जरूरत नह बेक्ति है और ये आवाज बलकि सुप्रीम कोड तक भी गई लोगों ने सुप्रीम कोड का भी दरवाजा खटकटाया और पिछले दिनों सुप्रीम कोड में कुछ ऐसे फैसले किये जिसमें जो सीक्योर्टी पर खर्च था बेक्तिया सीक्योर्टी पर उसमें बहुत सारी क देके मेरा सदैव से ये मानना रहा है कि सुरक्षा किसे दी जानी चाहिए सुरक्षा उन्हें दी जानी चाहिए जो हमारे देश की सुरक्षा में तैनात हैं उन लोगों के उपर तो हम कमी करें उन लोगों की सुरक्षा में हम कमी करें और हम ऐसे लोगों को जो सिर्फ स्ट नवाद दूँगा भारफ सरकार का कि जिस स्टेटस सिंबल को हटाने के लिए उन्होंने कुछ प्रियास करे हैं जैसे पहले लालबत्ती कल्चर कितनी चलती थी तो वो इस सरकार ने आके लालबत्ती कल्चर को दूर करा सारी लालबत्तियां हटी इवन देन आप देखेंगे तो केंद्रिय मंत्रियों की भी सुरक्षा इतनी नहीं है जो पहले हुआ करती थी तो बहुत सारे प्रियास हुए हैं ऐसे और लेकिन और भी होने अभी बाकी हैं अभी 17 तारीक को भारा सरकार ने 5 सेपरिटिस लीडर्स की सुरक्षा हटाई प्रिक्षा का रिव्यू करके उनमें या तो हटाया है या कम करा है तो यह अपने आप में एक शुरुवात है अच्छी पहल है और यह होनी चाहिए और हम Taxpayer Association और भारत हमेशा Taxpayer के पैसे के दुरुपियों के विरुद आवाज उठाती रहे मनु जी आपने एक मुद्दा उठाया कि जो Taxpayer का पैसा है उससे प्रिटिष्ट की सुरक्षा पे ना खर्च किया जा सके लेकिन बात सिर्फ जम्मू कस्मीर की करें क्योंकि आजकल सबसे अधिक चर्चा इस देश में जम्मू कस्मीर की हो रही है जम्मू कस्मीर को इस देश में एक विसेश राजी का दरजा हासिल है और हिंदुस्तान के Taxpayers का एक बड़ा पैसा एक बड़ी रासी उस राजी पे खर्च हो रही है और उसके एवज में भारा सरकार का जो एक फेडली जम है जो संगवाद है कहीं कमजोर होता दिखता है आप मानते हैं कि इस पर भी भारत सरकार को कड़ाई से विचार करना चाहिए कि जो Taxpayer का पैसा बड़ी संख्या में बड़ी मात्रा में वहां जा रहा है इसकी भी समिक्षा होनी चाहिए आप क्या मानते है देखे सबसे महतुपूर्ण बात क्या है कि वो पत्थरबाज क्यो कोई काम नहीं है आप आज मेट्रोज में जाएए आदमी सुबह घर से निकलता है रात तक नौकरियां करता है अपना व्यवसाय करता है रात को लोट कर घर आता है उसके पास आप किसी शहर में बोल कर देखिए कि हम आपको इतने रुपे देते हैं आप जड़ा पुलिस व फ्री में देने की आदत पड़ चुकी है टैक्सपेयर का पैसा है उठा कर किसी को भी वोट बैंक की राजनीती के कारण फ्री में बाढ़ते रही है ऐसे ही यह चीजे कश्मीर के लिए भी होती रही इस्पेशल स्टेटस का दर्जा कश्मीर को मिला धारा 370 के हिसाब से पै कि कारोबारिक बड़ी गतिविदिया कश्मीर में नहीं होती हैं तो जब तक वहाँ पर रोजगार उपलब्द नहीं होगे जब तक अच्छा जीवन उपलब्द नहीं होगा वहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स नहीं होगे तब तक युवा कुछ और सोचे गई ही नहीं वो और जो भी आएगा वो उसे कुछ भी भढ़काएगा वो उस रास्ते पर चले जाते हैं तो कश्मीर के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि कम से कम आप धारा 370 हटाने का एक constitutional provision है लेकिन section 35A आप हटाईए जिससे कि outsider वहाँ पर जाकर bus सके और वो वहाँ पर जाकर कारोबार कर सके वो वहाँ पर जाकर industries लगा सके वो वहाँ पर और भी विवशाय कर सके जिससे वहाँ के local युवाओं को रोजगार मिले जब उनकी कमाई होगी तो कम से कम वो ऐसी इस्तिती की तरफ नहीं जाएंगे आप ठीक कर रहे हैं लेकिन मैं आपकी बात से थोड़ा सा सहमत हूँ क्योंकि इस देश के तमाम ऐसे राजे हैं जहां पर आप विरुद्गारी की जो दर है जो rate of unemployment आप देखेंगे बहुत अधिक हैं लेकिन वहां कोई इस तरह का crime आपको नहीं मिलेगा और यह अपराथ से भी एक कदम आगे बढ़के जो आतंक वाजियों का साहथ देना और राष्ट दो की सेड़ी में आता है और कोई भी बेक्ती unimplied होने के नाते राष्ट दो ही गत्विदियों में सामिल हो इसका किसी भी तरह समर्थन नहीं किया जा सकता कोई तरक हम दे करके उन्हें बचा नहीं सकते कि वो बेरोजगार हैं इसलिए ऐसा करें कि इस देश के तमामे से राजियों में आप एक NGO चलाते हैं तो आपके पास बहुत सारे आकड़े भी आते होंगे कि बहुत सारे राजियों ऐसे हैं जहां पे बेरोजगारी की दर बह और्थीस्ट में आतंगवाद को किस तरीके से खत्म किया गया अभी सरकार के दोरा लेकिन वो सारी चीजे वो गरीबी वो मजबूरी जो है जीवन की वो उन सारी चीजों को क्योंकि उन्हें जब संसाधन नहीं मिलेंगे वो अपॉचिनिटीज नहीं मिलेंगी तो कोई भी आदमी आएगा वो उन्हें बहकाएगा और वो बहकेंगे ये हर जगे आप देखें नकसल किस किस छेत्रों में है तो ये बात सिर्फ कश्मीर की नहीं है हिंदुस्तान के हर हिस्से की है और समान अपॉचिनिटीज क्यों नहीं मिल पाती हर साल हम दो करोड से ज़्यादा ब मिलकुल आप आपने जो मुद्दा उठाया इस मैं आपके बारे में पढ़ रहा था तो ये भी था कि जनसंख्या नियंत्र को लेकर के आपने बहुत जबर्दस्त एक बड़ा देश्यापी अभियान चलाया हुआ है उसके बारे में भी कुछ हमारे दर्सकों को बताए कि कि वर्तमान समय में डेमोक्रेसी के बाहर आप सोच नहीं सकते कि आप राज तंत्र की तरह जबर्दस्ती कोई कानून ला करके लागू कर दे वैसा संभव नहीं है आज के समय में तो सुझाओ क्या है आपके मांग क्या है आपकी जनसंख्या को नियंत्रित करने की और उसको न हमारे देश की जनसंख्या 142 करोड से भी जादा हो चुकी है जबकि सरकारी आकड़े कुछ और प्रदरशित करते हैं वश 2000 में 11 माई को इस देश के 100 करोडवे बच्चे ने जनम लिया उसका नाम है आस्था अरोडा तो तब से लेकर आज तक हमारी जनसंख्या 42 करोड बढ रहे हैं और यह 142 करोड कम से कम क्यों है यह जब आधार कार्ड जो आज कल बन रहे हैं तो आधार कार्ड की वेब साइट पर जाएंगे हमारी पूरी रिपोर्ट भी पब्लिश है इस पर वो आधार कार्ड के अनुसार आपको ग्यात होगा कि अब तक लगभग 123 करोड प्रोजेक्टिट पॉपलेशन के हिसाब से दिल्ली 100 लोगों के अधार कार्ड बनने थे 120 लोगों के बन चुके हैं और फिर भी अभी बनने बाकी हैं तो अगर आप वो सारी फिगर्स का कैलकुलेशन करेंगे तो आपको पता लगेगा कि 142 करोड कम से कम हमारे देश की इस हर घर में बिजली देने की बात करते हैं हर घर में चूला देने की बात करते हैं बहुत आवश्यक हैं देना भी चाहिए लेकिन अगले 35 साल में बढ़ने वाली और जो 65 करोड अबादी है उसे वो संसादन कहां से आएंगे फिर वो सारा बोज किस पे आएगा फिर वो सारा कम होनी शुरू होंगी, कब सब के सिर पर छथ होगा, कब सब को शौचाले मिलेगा, इसके विशे में कोई नहीं सोचता, बस एक अंदे रास्ते पे चले चले जा रहे हैं, तो बिना जन संख्या नियंतरन करें, कुछ नहीं हो सकता, अब जब इतने वर्षों से, 1974 से आज तक, टैक्सपेयर का सवा दो लाग करोड रुपिया खर्च करा, फैमली प्लैनिंग स्कीम्स में, भारत सरकार में, और अगर आप इसे रियल टाइम मनी में कनवर्ट करेंगे, तो ये बीस लाग करोड के आसपास बैठता है, मतलब भारत सरकार का, एक साल का रिवन्यू कलेक्श तो बीस लाग करोड रुपिया खर्च करके, हमारी आबादी इतनी बढ़ गई है, टैक्सपेयर का पैसा खर्च करके, आप क्यों नहीं रोकते, या तो वो पैसे का दो रुपियोग हो है, और उसे रोकने का क्या कारण है, आपने बहुत नारे दिये, छोटा परिवार, सु आते हैं, सब पढ़े लिके लोग होते हैं, सरकार बहुत अवेरनेस पर पैसा खर्च करती है, वो तब भी नहीं समझते, तब कानून बनाया जाता है, तो इसी लिए इस देश में जनसंख्या के ऊपर एक कानून बनने की आवशक्ता है, उसी का ही एक ड्राफ्ट अभी कु जी को भी सौंपा था, जिम्मेदार अभिवावक अधिनियम, Responsible Parenthood Act, उसमें हमने बहुत सारे सुझाव दिये हैं, कि कैसे इस देश की जनसंख्या को आप नियंतृत कर सकते हैं, दो बच्चों से अधिक जो लोग पैदा करें, उनका बर्डन, उनके तीसरे बच्चे का य वो भुगतने चाहिएं, वो सारी Government Facilities जो हैं, जो Taxpayer के पैसे से दी जाती हैं, वो सिर्फ दो बच्चों तक सीमित रखनी चाहिएं, जिन लोगों को जो लोग छोटे परिवार, सुखी परिवार की परिकल्पना को नहीं समझते, इतने वर्षों के बाद भी, जो लोग अप परिवार ढंक से नहीं चला सकते, उन्हें सरकारी मदद की तरफ देखना पड़ता है, तो उन लोगों के आप इस देश को चलाने वाले नेताओं की को चुनने की जिम्मेदारी कैसे दे सकते हैं, तो जिनके दो से ज़्यादा बच्चे हों, उनके वोटिंग राइट्स खत में हम लोगों ने दिये हैं. में देश की परस्थिती ऐसी नहीं थी कि कौमन सिविल कोड को लागू किया जा सके, और उसे बविश्च के नेताओं पे छोड़ दिया गया, लेकिन संविधान लागू होने के आज लगभग साथ दसक के बाद भी हमारे नेता उस इस्थिती में नहीं आ सके कि कौमन सिवि भीज़ियान है, वो किस तरह का भीज़ियान है, और किस तरह से आप चलाते हैं उसे? सबसे पहला काम है देश की जंता को जागरूख करना अगर देश की जंता जागरूख हो गई तो वो नेताओं से अपने हिसाब से खुद काम करवाना जानती है तो हमारा प्रियास रहता है कि जनसंख्या से होने वाली उत्पन होने वाली जितनी भी समस्याएं हैं भविश्य में हमारे बच्चों को क्या भुगतना पड़ेगा उनकी वज़े से उसके बारे में हम देश की जनता को अवेयर करें जिससे की पूरे देश की जनता सरकार पर अपने जनप्रतिनिदियों पर दबाव बनाए जनसंख्या नियंतरन कानून बनाने के लिए जैसा कि आपने युनिफॉर्म सिविल कोर्ट की बात की भारत विश्यू में सबसे पहला देश था जिसने 1952 में दुनिया का सबसे पहला फैमिली प्लैनिंग प्रोग्रेम स्टार्ट किया और आज हम दुनिया के सबसे आबादी वाले देश हो चुकी तो ऐसा नहीं है कि हमारे निताओं को चिंता नहीं रही है उन्होंने सोचा नहीं है 1952 में जवालल नहरू ने सोचा 1974 में इंद्रा गांधी संजय गांधी ने सोचा 2000 में हमारी नेशनल पॉपॉलेशन पॉलिसी बनी अटल्वी हरीवाच पही जी ने सोचा तो ये अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिकल पार्टीज ये मुद्दा हमेशा रहा है लेकिन 74 के वो फोर्स स्टेरलाइजेशन प्रोग्राम के बाद कोई भी राजनेतिक दल इसे चूने से घबराता है क्योंकि वोट बैंक की राजनीती हो गई है इसे बहुत से लोग धार्मिक आधार पर ले जाते हैं वो लोग इस विशे की गबीरता को खतम करते है तो अगर व्यक्ति को जीने के लिए तीन चीज़े चाहिए सास लेने के लिए हवा, पीने के लिए पानी और खाने के लिए भोजन ये तीनों चीज़े प्रदूशित हो चुकी है तो हमारे बच्चा चाहें वो बच्चा हिंदू का हो या मुसल्मान का हो या सिख का हो या इसाई का हो सास लेने के लिए शुद्ध हवा किसी को भी नहीं मिलेगी वो ये नहीं है कि हिंदू को ही नहीं मिलेगी पीने को शुद्ध पानी किसी को भी नहीं मिलेगा वो संसादनों का जो दोहन हो रहा है अधिक जनसंग के कारण तो उसका नुकसान सब के बच्चों को भुगतना पड़ेगा सारे धर्म के बच्चों को भुगतना पड़ेगा तो इस चीज़ को हम नहीं सोचते हम सिर्फ राजनितिक लाब के कारण धारमी का धार पे चले जाते हैं जिससे हम लोग वोट बटोड सकें तो आज तक आप देखें कि 35 प्राइवेट मेंबर बिल पर्लेमेंट में 35 सांसद लेकर आए उसमें 15 कॉंग्रेस के सांसद हैं 8 भाजपा के सांसद है तो अगर कॉंग्रेस इस पे सीरियस नहीं रही तो उसके 15 सांसद क्यों लेकर आए 1992 में पीवी नर्सिंगह राव सरकार 79th Constitution Amendment Bill राज्य सभा में दो बच्चों के प्रावधान के उपर लेकर आई थी जैसे आपने बताया अभी कि लोकल बॉड़ी इलेक्शन में कुछ राज्यों में ऐसा है कि दो से अधिक बच्चे वाले चुनाव नहीं लड़ सकते वो ही प्रावधान MP, MLA, MLC इनके चुनाव में भी हो इन पर भी लागू हो तो उसके लिए ये 79th Constitution Amendment Bill लाया गया था लेकिन वो आज तक पैंडिंग पड़ा हुआ है डिसकेशन ही नहीं हुआ उस पर तो वो भी Congress के Leaders और Prime Minister लेकर आये थे लेकिन यही जो वोट बैंक की राजनीती ऐसी हो गई है इसके कारण सब लोग कि यह हमारा मुद्ध नहीं है यह हमारा मुद्ध नहीं है पूरा देश कहरा है हजारो वीडियोज लोग बाग हमारे पास बना कर रोऌज भेशते हैं जो जनसंक्या नियंतरन कानून की डिमांड करते है इतने सांसद 125 सांसदों ने समय मांगा पत्र लिखके हस्ताक्षरित पत्र लिखके लोग सभाय स्पीकर से कि आप इन पेंडिंग बिलोग पर चर्चा कराईए संसर्ड में समय नहीं दिया गया क्योंकि एक ऐसा मधुमक्की का च्छता है इसे कोई हाथ नहीं लगाना चाहता कोई राजने तिक दल तो इस देश की जनता के उपर है कि वो इन नेताओं पर कैसे दबाव बनाएं और हमारी ये अपील इस बार देश की जनता से है कि 2019 के चुनाओं में वोट देने से पहले ये जरूर पूछें अपने जन प्रतिनी दियों से कि जो जन संक्या नियंत्रन कानून का समर्थन करे वोट उसे ही दे विल्कुल मनु जी आपने कोछ बहुस महत्पूर मुद्दे उठाए और ये इस देश के भविस्य से जुड़े हुए मुद्दे हैं और मैं समझता हूँ मेरे चैनल के माद्यम से राज्य और केंदर की सरकारों तक और जो इस देश का भविस्ताय करने वाले लोग हैं उन तक पहुचेगा और उस पे सरकार विचार करेगी और आने वाले समय में साइद इस देश को ऐसी समस्याव से निजात मिलेगी जिस तरह से आपका परिचा है कि आप एक NGO चलाते हैं और हमारा प्रोग्राम भी बिक्तित वाधारित प्रोग्राम है तो थोड़ा अपने बिक्तित और बिक्तिकत जीवन के बारे में बताए कि कहां पर आप पैदा हुए किस तरह से पले बढ़े सिक्षा दिक्षा हुई और समा सिवा के छितर में आने की पिर्णा कैसे मिली देखे मैं देरहदून में रहता हूँ छोटा सा परिवार है दो बच्चे हैं मेरे एक बेटा और एक बेटी सब लोग हमारे देश के लोगबाग जो है वो हर व्यक्ती बहुत पैसे कमाना चाहता है वो बहुत पैसे क्यों कमाना चाहता है कि अपने परिवार के लिए अपने बच्चों के लिए उसे लगता है कि मेरे बच्चे तो शायद जीवन में कुछ करेंगे नहीं नाकारा ही रहेंगे तो मैं उनके लिए इतना कमा के छोड़ जाऊं कि उन्हें जीवन में कुछ करने की आवशकता ही ना पड़े उनके लिए छोड़ीए उनके भी अपने पोते पोतियों के लिए भी मैं छोड़ जाऊं तो हर व्यक्ति बस पैसे कमाने में लगा है लेकिन ये नहीं सोच रहे कोई भी कि जो पैसा आप अपने बच्चों के अच्छे भविश्य के लिए छोड़के जाएंगे भविश्य में शायद वो उस पैसे को उप्योग नहीं कर पाएंगे आज इस्तिती ये हो गई है कि दिली जैसे देश के राजधानी में प्रदूशन के कारण बच्चों की स्कूल से छुटी करानी पड़ती है पद्रा लाख लोग हर साल हमारे भारत में वाईउ प्रदूशन से मरते हैं तो इन सारी चीजों को देखते हुए सोचा और आज से पांस साल पहले हम कुछ लोगों ने कुछ मित्रों ने और ये सोचा कि बच्चों के लिए अपने बच्चों के लिए अच्छा पैसा छोड़के जाने की जगे अच्छा राश्ट और समाद छोड़के जाना ज़्यादा उच्छत है उसी को ध्यान में रखते हुए ये Taxpayers Association of भारत हमने बनाया और तब से हम इस छेत्र में काम करें आप मेरे सो में आये अपना बहमोली समय दिया अपने जो विचार हैं वो हमारे दर्सकों से सेर किये आपका बहुत बहुत आभार और धन्यवाद ये थे हमारे साथ Taxpayer Association of भारत के राष्टि अध्यक्ष मनुगवड जी जो एक सोशल एक्टिविस्ट हैं पूरे देश में अवरेनेस प्रोग्राम चलाते हैं बढ़ती जनसंख्या, बढ़ते प्रदूसर और घटती संबेदन सीलता को ले करके सक्री रहते हैं, उस पर लोगों का ध्याना करसिद करते हैं और इनकी जो अविहाल की एक्टिविटी थी, जो एक डिमांड थी जिसके आधार पर भारत सरकार ने साइद सिप्रिटिष्ट नेताओं से उनकी सिक्यूरिटी वापस लिए एक बड़ी मात्रा में, बड़ी संख्या में टेक्स पेर का पैसा बचाया ऐसे मनु गोड़ जी हमारे साथ थे, अपने अन्भो सेर किये हम उनका बहुत आभार बेक्त करते हैं अगले सब्ता मिलते हैं, मिलेंगे ऐसी किसी अनसक्सियत के साथ तब तक आप देखते रहें फेज टू फेज